संस्कार हमारे कई प्रकार से बनते हैं ना। आहार से भी संस्कार बनते हैं। जिसने खाया ही राजसिक तामसिक, तो उसके जो उसका सूक्ष्म अंश है जिससे मन बनता है, जैसा खाए अन्न वैसा बने मन। तो राजसिक तामसिक खाना भोजन और राजसिक या तामसिक भावना से खाना, भाव भी वैसा ही और मटेरियल भी वैसा ही, तो फिर अब इसके कर्म भी कैसे होंगे? वैसे ही होंगे। तो खाना भी सात्विक और खाने के समय भावना भी सात्विक, सेवा की, भक्ति की, अध्यात्म की, कृतज्ञता की, इस प्रकार की भावना हो। और वो खाना भी कैसा हो? मिर्च मसाले से रहित हो, राजसिक तामसिक ना हो, सात्विक हो। तो फिर उससे बनने वाला जो सूक्ष्म तत्व है वो मन है, तो वो सात्विक ही बनेगा। उस मन से वैसे ही भाव बनेंगे, उस भाव और उस विचार से फिर वैसा ही कर्म होगा, फिर जैसा कर्म होगा वैसा ही हमारा स्वभाव बनता जाएगा। तो स्वभाव बनने में कितनी सारी चीजें शामिल हैं, आहार, विचार, भाव। इसलिए महर्षि पतंजलि ने भाव के ऊपर भी बल दिया, मैत्री, करुणा, मुदिता, उपेक्षा। चार भाव के अतिरिक्त और कोई भाव नहीं होना चाहिए हमारे मन में, बस ये चार ही भाव होने चाहिए। तो वैसा हमारा भाव बनता है। तो उसमें आहार का भी एक रोल है, विचार का एक रोल है, भावों का एक रोल है, इंद्रियों से हम क्या अंदर ले जा रहे हैं। आहार में केवल खा रहे हैं मुख से वो वो नहीं, आंखों से जो देख रहे वो आंख का आहार है, कान से जो सुन रहे हैं वो कान का आहार है, हाथ पैर से जो हम कर्म कर रहे हैं वो हाथ पैरों का आहार है, मन का आहार है जो हम पुस्तकें पढ़ रहे हैं, बुद्धि का आहार है ज्ञान या ध्यान, उपासना, पूजा, ये सब मन बुद्धि के आहार हैं। अगर व्यक्ति कुछ भी कोई अनुष्ठान आदि नहीं करता है, ना कोई ध्यान करता है, ना कोई मंदिर आदि में कहीं जाता है, ना कहीं संत महात्मा के पास कुछ सुनता है, ना कोई अच्छी पुस्तकें पढ़ता है, तो फिर उस व्यक्ति के अंदर इस प्रकार की मानसिक उपलब्धि नहीं होती है, उसको ऐसी स्थिति नहीं बनती है उसकी मानसिक, क्योंकि उसको कुछ मिला ही नहीं, आहार ही नहीं मिला। आहार नहीं मिलने से जैसे शरीर सूख जाता है ऐसे मन भी सूख जाता है फिर।
और या फिर उल्टा आहार मिला होगा, कुछ उल्टा पुल्टा पढ़ा होगा, उल्टा पुल्टा सुना होगा, न देखने योग्य देखा होगा, तो फिर वैसा दूषित बन जाएगा मन। तो इन सबसे हमारा स्वभाव बनता है। इसलिए जो जागरूक व्यक्ति है वो पीछे जो भी उसने किया सो किया, लेकिन जैसे ही उसको पता लगा कि ये प्रक्रिया, फिर वो अपने एक एक कर्म के ऊपर, अपने एक एक विचार और भाव के ऊपर कंट्रोल करने लगता है। फिर बैन करता है, नहीं अब अब आगे से ऐसे नहीं करना मेरे को, ऐसा नहीं सोचना है, ऐसा नहीं बोलना है। कितनी बार ऐसा बोल के देखा तो उसे झगड़े ही खड़े हुए, इसलिए अब नहीं बोलना है। कितनी बार मन में ऐसा सोचा, हर बार ऐसा सोचने से मन में कष्ट ही उत्पन्न हुआ और वो समस्या सुलझी नहीं बल्कि और ज्यादा उलझती चली गई, इसलिए आज से ऐसा नहीं सोचना है। कुछ तो ऐसा सोचना है जिससे अभी सोचते हुए भी अच्छा लगे और परिणाम में भी कोई झगड़ा बखेड़ा खड़ा ना हो, क्योंकि बोला तो वही जाएगा ना जो हम सोचेंगे। तो इसलिए बोलने से भी पहले काम कहाँ करना है, सोचने के ऊपर। मन में सोचना क्या है, और सोचा वो ही जाता है जैसा हमारा किसी के प्रति भाव होता है। जब हमारा किसी के प्रति अपनेपन का भाव होता है, प्रीति का भाव होता है, तो फिर उसके बारे में हम बुरा नहीं सोचते। वो गलत कर भी देना तो उसको हम बता देंगे कि आप गलत कर रहे हो, इसको ठीक कर लो, लेकिन उसके प्रति भाव खराब नहीं होगा, क्योंकि हमने उसको अपना मान लिया है। वो मेरा बालक है, मेरा पिता है, मेरी माता है, पति है, पत्नी है, मेरा दोस्त है, मेरा भाई है, ऐसे जहाँ जहाँ अपनापन जुड़ गए, वो मेरा गुरु है, वो मेरा शिष्य है, तो वहाँ पर भाव में दोष नहीं आता। और जब तक भाव में दोष नहीं आता है तब तक उसके प्रति विचार में भी दोष नहीं आता है, अंतःकरण में भी दोष नहीं आता है। क्रिया में दोष आ सकता है, हो सकता है किसी से क्रिया में त्रुटि हो जाए, बड़े से भी हो सकती है, छोटे से भी, उसको ठीक किया जा सकता है, लेकिन मन में यदि दोष आ गया तो फिर उसको ठीक नहीं किया जा सकता है, या फिर बहुत ही श्रम साध्य है फिर मन में से निकालना, अत्यंत पुरुषार्थ साध्य है फिर। तो इसलिए इन्होंने कहा कि ये सब क्यों करते हैं हम अलग-अलग कार्य, कोई ब्राह्मण का कार्य कर रहा है, कोई क्षत्रिय का, कोई वैश्य का, कोई शूद्र का। हम अपने इस शरीर में एक व्यक्ति ये चारों कार्य कर लेता है। एक ही व्यक्ति एक किसी समय विशेष में ब्राह्मण वृत्ति प्रधानता वाला होता है, ब्राह्मण वाला कार्य करता है, उसको पढ़ना पढ़ाना, कुछ अच्छी अच्छी बातें सुनना, उनका चिंतन मनन करना, दूसरों को बताना, वैसा खुद आचरण करना, श्रेष्ठ आचरण करना, ध्यान उपासना आदि करना, यज्ञ तप करना, ये उसको अच्छा लगता है किसी समय में। ये ब्राह्मण वृत्ति है। इसी व्यक्ति को कभी-कभी ये चीजें अच्छी नहीं लगती हैं, इसी व्यक्ति को कभी-कभी दूसरी चीजें अच्छी लगती हैं, तो कभी इसको क्षत्रिय वृत्ति पसंद होती है, कभी वैश्य वृत्ति, कभी शूद्र वृत्ति, अलग-अलग समय में अलग-अलग कर्म करता है ये। तो करता क्यों है? स्वभाव प्रभवई गुणैः, स्वभाव से उत्पन्न होने वाले गुणों के कारण, त्रिगुण के कारण। स्वभाव यदि सत्व प्रधान हो गया तो ब्राह्मण कर्मों की प्रधानता रहेगी जीवन में। स्वभाव यदि रजोगुण से प्रधान है तो क्षत्रिय गुणों की, क्षत्रिय कर्मों की प्रधानता रहेगी जीवन में। अर्जुन रजोगुण प्रधान था। रजोगुण प्रधान मतलब उसका जो उसको संस्कार मिले थे ना, उसमें क्षत्रिय क्षात्र धर्म की प्रधानता थी। लेकिन ये थोड़ी है कि वो ब्राह्मण वृत्ति से बिल्कुल ही वंचित था, ऐसा नहीं है। ये इतने सारे प्रश्न उत्तर, इतने सारे ज्ञान की पिपासा कोई ब्राह्मण ही कर सकता है। कहाँ से पूछने लगा है? नहीं तो कहता ठीक है गुरुजी, बस मैं सब समझ गया, अब आप जाओ, मेरी छुट्टी करो। वो एक के बाद एक प्रश्न जिज्ञासा भाव से बहुत सरल प्रश्न पूछता है, और छोटे-छोटे कर्मों को कैसे ठीक करूँ वो पूछता है। वो बड़े-बड़े प्रश्न नहीं पूछता है। मोक्ष के बारे में तो पूछा ही नहीं, ये लास्ट में आके संन्यास के बारे में पूछा है। तो एक ही व्यक्ति जो है वो इन गुणों के कारण, स्वभाव से उत्पन्न होने वाले इन त्रिगुण के कारण अलग-अलग कर्म करता है। कभी ब्राह्मण का, क्षत्रिय का, वैश्य का, शूद्र का, पर किसी एक गुण की प्रधानता होती है। तो कभी-कभी तो जीवन में ही एक गुण की प्रधानता होती है, कभी-कभी एक दिन में किसी एक गुण की प्रधानता होती है। क्योंकि वास्तव में जीवन कितने दिन का है? हम सब का जीवन कितने दिन का है? कितने? हाँ जी, और बताओ, जीवन कितने दिन का है? हम्म, चार सौ साल, चार दिन का। अच्छा, चार दिन का, और दो दिन का, एक सौ बीस दिन का। ठीक है, उन्होंने <laughs> बारह महीने पे जीरो लगा दिया। और क्या बात है, आप में तो मतलब अनेक प्रकार की प्रतिभाएँ बैठी हैं। क्षण भर का, ये किसने बोला है?
देखो कितने सारे मत हैं। अब मैं तो एक ही जैसी गीता पढ़ाती हूँ सबको। एक कह रहे हैं कि सौ वर्ष का है, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सौ वर्ष है अभी तो। दूसरे कह रहे हैं चार दिन का है। आज शनिवार है ना? रविवार, सोमवार, मंगलवार और बुधवार। चार बुधवार तक का है। अगले कह रहे हैं दो ही दिन का है। आज शनिवार है, रविवार, सोमवार, दो दिन का है। दो दिन किसने बोला था भाई? स्वामी सहदेव जी ने। तो अब कर लेना दो दिन में जो कुछ करना है आप। और उसने बोला, जीवन के दिन चार पंछी उड़ जाना, चार दिन का, दो दिन का। नचिकेता ने बोला, एक सौ बीस दिन का है। इसने क्या गणित लगाया वो मेरी भी समझ से बाहर है, यही बता सकता है कैसे। 120 वर्ष। अच्छा तो कौन सा गणित लगाया? 120 कैसे किया? सौ तो सुना था 120 का कैसे हुआ? बारह महीने के आगे एक ज़ीरो लगा दिए। ठीक है। एक ने कहा एक ही दिन का है, क्योंकि आगे कभी कोई दिन आएगा वो एक ही दिन होगा। जैसे उसको परीक्षित को बताया था ना साधु ने कि आपके पास सात दिन का जीवन है, तो सात इसलिए बताया था कि सात ही दिन होते हैं सप्ताह में, तो सबके पास ही सात ही दिन का जीवन है, आठवां दिन तो होता ही नहीं है, सात ही वार है ना, तो इसलिए सात बताया था कि इन्हीं में कर लो जो करना है आपको। वो कह रहे हैं सात भी कहाँ है, एक ही बार है, जो प्रेजेंट है वास्तव में तो वो ही जीवन है, वर्तमान ही। और अगले ने कहा कि आज के दिन का भी क्या पता, जीवन तो एक क्षण में है, लेकिन ये बात इस कमरे से बाहर निकल के भी याद रखना, एक क्षण में और एक दिन में है। उत्तर तो ठीक है ये, लेकिन उन उत्तरों का फिर हमें सम्मान करना। स्वामी गुरु शरणानंद जी महाराज यही बात कहते हैं ना, कि अपने ज्ञान का आदर करना। ज्ञान सबको है, ज्ञान की कमी नहीं है, उस ज्ञान का हम सम्मान करें। मेरे ज्ञान का मैं तो सम्मान करूँ कम से कम, कोई दूसरा करे ना करे। और सम्मान करने का मतलब क्या है? अपने ज्ञान को फूल मालाएँ पहनाई क्या? अन्ना जी, ज्ञान का सम्मान करने का क्या मतलब है?
ज्ञान के अनुसार जीना।
हाँ, वेरी गुड। जैसा जानते हैं वैसा जीना।
तो जब मेरे को ज्ञान है कि ये ठीक है तो वैसा काम करना, पुरुषार्थ करके भी करना। जो हम दूसरे को बताते हैं वो खुद मेहनत करके भी वैसा जीवन जीना, ये ही ज्ञान का आदर है। तो दूसरा कोई मेरी बात का, मेरी ज्ञान का, मेरे भावों का आदर करे या ना करे, पर मैं अपने भावों का, अपने ज्ञान का, अपनी समझ का सौ प्रतिशत सम्मान करूं। दूसरा कोई मेरे कर्मों का सम्मान करे या ना करे, हो सकता है दूसरे को समझ में बोले ये सब ऐसे दिखावे के लिए करते, लेकिन मैं उनके कहने से परेशान ना हूं, बल्कि मैं अपने कर्मों का सौ प्रतिशत सम्मान करूं। जब हम अपने कर्मों का सम्मान करते हैं ना, तो हमारा अंतःकरण फिर प्रसन्नता से, खुशी से भरा हुआ रहता है। नहीं तो दूसरों से अपेक्षा करने में तो फिर भटकता रहता है मन, क्योंकि दूसरे अच्छा बताते नहीं है, और जब तक वो अच्छा ना बताएं तब तक उसको अच्छा टैग लगाए बिना मैं खुश होता नहीं हूँ, तो परेशानी रहती है फिर। इसलिए अपने ज्ञान का खुद सम्मान करें, अपने कर्मों का खुद सम्मान करें। और जब आप खुद अपने कर्मों का सम्मान करेंगे तो आप कोई भी ऐसा कर्म नहीं करेंगे जिससे अपमान महसूस हो, क्योंकि आप जागरूक हैं और आपसे ज्यादा कौन जान सकता है आपको कि आप ये कार्य सम्मान वाला कर रहे हैं या अपमान वाला कर रहे हैं। अपने आप को स्वयं अपने गुरु बने, स्वयं अपने मित्र बने, स्वयं अपने पथ प्रदर्शक बने, स्वयं अपने डॉक्टर बने, खुद ही बने, स्वयं स्वयं से प्रीति करने वाले बने। दूसरा कोई प्रीति करे ना करे, पर मैं अपने आप से भरपूर प्रीति करूं। दूसरा कोई मेरे को ऐसा पथ प्रदर्शक मिले ना मिले, पर मैं अपने आप को सही मोटिवेट करूं, ऐसे चलो, इसमें फायदा है, इसमें नुकसान है, तो अपना गुरु खुद बनना है। पता नहीं गुरु उस समय उपलब्ध हो ना हो मौके पे, फिर तो अपने गुरु खुद बन जाओ। ये बात महात्मा बुद्ध ने की, कही कि खुद ही अपने दीपक बन जाओ, आपो दीपो भव, है ना। अपने पथ प्रदर्शक खुद बनो, अपना दिया खुद जलाओ, दूसरों से ले लो, सहायता ले लो। तो ये गीता सहायता देने के लिए तैयार है। दिया सलाई इसके पास है, इसने दे दी, अब उसको घिस के अंगारी चिंगारी निकालना ये साधक का काम है। तो हमारे ये जो शास्त्र हैं, गुरुजन हैं, ये हमारी सहायता करने के लिए तैयार हैं, लेकिन अपना स्वभाव तो हमें खुद ही बनाना है। तो हमें अपने स्वभाव में कौन से गुण की प्रधानता लानी है ये पहले हमें तय करना है। मुझे सत्वगुण चाहिए, रजोगुण चाहिए या तमोगुण चाहिए। आप कहोगे जी ऐसे कोई सभी थोड़ी ना सात्विक हो सकते हैं, सब हो सकते हैं, और सब हो या ना हो आपको क्या होना है, आप तो हो सकते हो कम से कम।
आपको सत्व प्रधान बनना है, रजो प्रधान बनना है, तमस प्रधान बनना है, वो हम बन सकते हैं। और संसार की सारी की सारी आत्मा ए टू जेड सब सत्व प्रधान हो सकती हैं, कोई हानि नहीं होगी। सात्विक रूप से संसार चलेगा तो फिर किसी अन्य स्वर्ग की कल्पना भी नहीं करनी पड़ेगी, ये पृथ्वी ही स्वर्ग बन जाएगी फिर। तो स्वर्ग में जब सत्व प्रधान देवता रहते हैं तो पृथ्वी में क्यों नहीं रह सकते, सत्व प्रधान मनुष्य रह सकते हैं। पर व्यक्ति ये सोच ले जिस सब ऐसे करेंगे तो, जिस सभी ईमानदार हो जाएँगे तो, जिस सभी मेहनत करने लग जाएँगे तो, तो क्या अच्छा ही होगा। सब करने लग जाएँगे तो कौन सा दोष आएगा, अच्छी बात है। अध्यापक मेहनत करेंगे तो अच्छे अध्यापक बनेंगे, विद्यार्थी सब मेहनत करेंगे तो सबके अच्छे अच्छे मार्क्स आएँगे, किसान भी सब अच्छी मेहनत करेंगे तो फसलें खूब आएँगी, सब करेंगे, क्या दिक्कत है। तो अच्छा ही होगा जितने ज्यादा लोग करेंगे। बोल जी सभी धर्मात्मा बन गए तो, तो बढ़िया है, धरती पे कोई अपराध नहीं होगा, सब धर्मात्मा बन जाएँगे तो कोई पुलिस फौज फोर्स की जरूरत ही नहीं होगी अपने देश के लिए। रखनी है तो सीमा पे दूसरे देशों के लिए भले ही रखो, तो अच्छा ही है ना जितना भी इसको बढ़ाएँ। तो हमें ये नहीं सोचना है जी सब थोड़ी ऐसे हो सकते हैं, सब हो या ना हो, आप तो हो सकते, आप तो हो ही जाओ, ठीक है, आप तो हो ही जाओ, ठीक है। तो इसलिए ये स्वभाव प्रभवै गुणैः ब्राह्मण क्षत्रिय विषाम शूद्राणाम च परम तपः कर्माणि प्रविभक्तानि, ये विशेष रूप से बंटे हुए हैं सबके कर्म। और जैसे जैसे जिसके स्वभाव और उस स्वभाव के अनुसार जैसे जैसे गुण की प्रधानता, वैसे वैसे वो कर्म में लग जाता है। और यही वर्णाश्रम है। वर्णाश्रम किसके ऊपर डिपेंड है? स्वभाव के कारण, है ना, जन्म पे डिपेंड नहीं है वर्णाश्रम धर्म। ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, ये जो वर्ण आश्रम धर्म है चारों, ये किस पे निर्भर है? स्वभाव पे। स्वभाव प्रभवै गुणैः, जन्म से नहीं। जन्म से कोई ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र नहीं होता है। वो हमने एक परिपाटी बना ली ऐसे, लेकिन वास्तव में जो असली ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र जो होते हैं, जो कर्म के आधार पे, वो कैसे होते हैं? स्वभाव के कारण।
आगे कहा, आगे बड़े अच्छे अच्छे से श्लोक आ रहे हैं। शमो दमस्तपः शौचं क्षान्तिरार्जवमेव च ज्ञानं विज्ञानमास्तिक्यं ब्रह्मकर्म स्वभावजं शौर्यं तेजो धृतिर्द्राक्षं युद्धे चाप्यपलायनं दानम् ईश्वरभावश्च क्षात्रं कर्म स्वभावजं कृषि गोरक्षवाणिज्यं वैश्यकर्म स्वभावजं परिचर्यात्मकं कर्म शूद्रस्यापि स्वभावतम्। शम दम तप शौचम शांति आर्जवम एव च ज्ञानम विज्ञानम आस्तिक्यम ब्रह्म कर्म। ये ब्राह्मण के कर्म हैं। स्वभावजम, स्वभाव से, उसका स्वभाव ही ऐसा होता है, स्वाभाविक है उसके लिए ये कर्म करना। हम कहते हैं ना जी ये करना तो स्वाभाविक था। अब किसी व्यक्ति ने हमारे प्रतिकूल आचरण किया या हमारे यहाँ पर शरीर में, घर में, परिवार में कहीं कोई हानि हो गई, अब हमें कैसे रिएक्ट करना है? बोले जी ऐसा करना तो स्वाभाविक था। तो किसी के लिए क्षमा करना स्वाभाविक होता है, किसी के लिए झगड़ा करना स्वाभाविक होता है, किसी के लिए सहन करना स्वाभाविक होता है, किसी के लिए परेशान होना स्वाभाविक है, किसी के लिए रोना स्वाभाविक है। अलग-अलग प्रक्रियाएं, प्रतिक्रियाएं मिलेंगी आपको। सिचुएशन कोई एक होती है और उसकी प्रतिक्रिया आपको सबकी अलग-अलग मिलेंगी। एक व्यक्ति कहेगा जी उसने ऐसे किया तो इसलिए झगड़ा करना तो स्वाभाविक था जब उसने शब्द ऐसे बोले। दूसरा व्यक्ति कहता जी वो तो नादान था, उसने तो अपनी नादानी कर दी, तो मेरे लिए तो चुप रहना ही समझदारी थी, इसलिए हम चुप रहे। तो उसको क्या लग रहा है? चुप रहना स्वाभाविक लग रहा है। एक उससे भी ऊंची प्रकृति का व्यक्ति है, वो बोल जी उसने तो गलती कर ही दी, लेकिन हम अपने धर्म को क्यों छोड़ें, क्षमा करना ही हमारा तो धर्म है, हमारा स्वभाव है, क्योंकि हम योगी हैं, हम साधु हैं। बिच्छू ने तो डंक मार दिया, उसका स्वभाव है, लेकिन मैं बचाने का स्वभाव क्यों छोड़ूं, क्योंकि मैं साधु हूं, मेरे लिए तो यही स्वाभाविक है। तो सबका स्वाभाविक क्या होता है? अलग-अलग होता है, जैसा जिसका स्वभाव वैसा वैसा उसके लिए स्वाभाविक। ऐसे बोलते ही है ना हम कि उसने गलत किया इसलिए मैंने भी ऐसे किया। तो स्वाभाविक है, जब अगला व्यक्ति ऐसे करेगा तो ये अगला सामने वाला व्यक्ति क्या करेगा? ऐसा ही करेगा। और जिसको आप सुना रहे हैं वो भी वैसा ही है, तो वो कहेगा बिल्कुल ठीक किया आपने जो किया। और यदि वो आपसे भिन्न मत वाला है और आपसे थोड़ी ऊंची प्रकृति वाला है तो वो कहेगा उसने तो गलती कर ही दी थी, आपने अपना अच्छा स्वभाव क्यों छोड़ा?
आप उसके लेवल पे क्यों उतर के आए नीचे? उसने तो जो करना था कर दिया, उसकी तो गलती है ही, आप गलत क्यों हुए? ये ऐसे कहेगा फिर। और उससे भी ऊंचे लेवल का यदि कोई है तो कहेगा कि इसने गलत इसलिए किया क्योंकि इसकी आत्मा में योग की शक्ति नहीं है, इसकी आत्मा बिल्कुल शक्तिहीन है, तो और आप शक्ति के पावर हाउस हैं, तो इसलिए आप उसके लिए अच्छी भावना सोचो, आप उसको थोड़ी शक्ति दो और वो थोड़ा ऊपर उभरेगा तो वो आपका एहसान मानेगा, आप बचाओ उसको। ये उससे भी ऊंची स्थिति है जो भगवान हमारे प्रति भावना रखते हैं, हम सब मनुष्यों के प्रति। क्योंकि हम त्रुटियां क्यों करते हैं? क्योंकि हमारी आत्मा में उतना बल नहीं है। तो भगवान जी क्या करते हैं फिर? हमारे प्रति करुणा की दृष्टि रखते हैं, हमेशा यही चाहते हैं कि ये आत्मा भी अच्छे मार्ग पर आए, इसका भी कल्याण हो। तो वो कभी भी हमारे बुरे कर्मों से या हमारे दोषों से, त्रुटियों से खुद ना तो परेशान होते हैं और ना ही हमारे से इरिटेट होते हैं, बल्कि हमेशा अपनी भगवत्ता में रहते हुए हमारा कल्याण ही चाहते हैं। ये सबसे ऊंची स्थिति। तो ऐसे आदमी भी अपनी अपग्रेड कर सकता है। तो ब्राह्मण का स्वाभाविक धर्म और स्वाभाविक कर्म क्या है, ये इस श्लोक में बताया है। उसका स्वाभाविक कर्म क्या है? क्षमा, शांति भाव। दूसरे जब अशांति के काम भी करें, उल्टा पुल्टा भी करें, तो भी जो यदि ब्राह्मण है, ब्राह्मणत्व है यदि स्वभाव में, तो ये व्यक्ति क्या रहेगा? शांत। उधर से भी कोई झगड़ा कर रहा है, गुस्सा कर रहा है, इधर से ये भी अपनी लाठी निकाल के ले आया। अब दोनों में से कौन ब्राह्मण और कौन क्षत्रिय? दोनों ही क्षत्रिय हो गए, दोनों अपनी अपनी लाठी ले आए तो दोनों बराबर। और एक व्यक्ति शांत रहे तो वो ब्राह्मण है। तो इसका स्वाभाविक है शांत रहना, शम, दम, दमन करना, आत्म संयम। जब जब इंद्रियां, मन, बुद्धि ट्रैक से उतरने लगे, तब तब ये क्या करेगा? दमन। मेरी इंद्रियां हो सदा मेरे वश में, मेरे मन पे मेरा ही अधिकार कर दो, किसी दूसरे का अधिकार ना हो मेरे मन पे, कि परिस्थितियां आए और मेरे मन को ऐसे हिला डुला के चली जाएं, ऐसे मेरा मन ना हो, मेरे मन पे मेरा ही अधिकार कर दो। तो ये स्वाभाविक रूप से आत्मसंयमी होगा, दमनशील होगा। तपह, ये ब्राह्मण का स्वाभाविक गुण, तप करेगा वो। जब भी कोई प्रतिकूल परिस्थिति आएगी तो ये कहेगा कि तप करने का अवसर मिल गया, अभी तो पता लगेगा कि मेरा तप कितना है, मेरी आत्मा की बैटरी कितनी चार्ज है, अभी पता लगेगा जब तपस्या की भट्टी में से गुजरना पड़ेगा। तो पहले तो जो बच्चे जो है ना, मेरे को याद है बचपन में जैसे मैं तो छोटी थी अपने परिवार में सबसे, तो कोई भी नुकसान हो जाए नाम मेरा ही होता है। मतलब कोई ग्लास टूट गया, किसने तोड़ा? मैंने तोड़ा, मेरा नाम। कप टूट गया तो मैंने तो, घड़ा टूट गया तो मैं कहती मैं फालतू हूँ क्या परिवार में? मतलब सब काम मेरे, सच में जो मैंने नहीं किया वो भी मेरे ही सर पे लगता था। तो फिर मेरी माता जी कहती ठीक है, अगर तूने नहीं तोड़ा ना तो तू अपने हाथ पे अंगारा रख दे, अगर तूने तोड़ा होगा तो हाथ जल जाएगा और नहीं तोड़ा होगा तो हाथ नहीं जलेगा। मतलब हर बात पे अग्नि परीक्षा। मैंने कहा ये मैं नहीं रखूंगी, लेकिन मैंने नहीं तोड़ा तो जल जाएगा हाथ। तो ये क्या होता है? तपह, तप की भट्टी से गुजरना, ये ब्राह्मण का स्वाभाविक कर्म है। ऐसे ही शुचिता, क्षांति, ऋजुता, ज्ञान, विज्ञान, आस्तिक्य, ये सब ब्राह्मण के कर्म हैं। तो शेष इनके ऊपर कल चर्चा करेंगे, अब समय हो गया है। और देखो एक बात का पता चलता है, भगवान कृष्ण को ना ऋजुता बहुत पसंद है, इसलिए जब जब भी कोई सद्गुण की बात आती है ना तो आर्जवम जरूर आता है। कम से कम गीता में अभी तक छह सात बार आर्जवम शब्द आ चुका होगा, उससे भी ज्यादा आ गया होगा, एक बार गिनना पड़ेगा। हर कभी भी अच्छी चर्चा करते हैं तो ऋजुता को जरूर लाते हैं। आर्जवम, इसका मतलब आगे बढ़ने के लिए सबसे महत्वपूर्ण गुण क्या है? ऋजुता, आर्जवम। तो इसकी कल चर्चा करेंगे, आज ही विराम देते हैं। ओ शांति शांति शांति। श्री गुरुभ्यो नमः। हे सर्वेश्वर, हे प्राणेश्वर, हे परमेश्वर, हे हृदयेश्वर, हे सर्वेश्वर, हे प्राणेश्वर, हे परमेश्वर, हे समर्थ, हे करुणा सिंधो, हे समर्थ, हे करुणा सिंधो विनती स्वीकार करो। विनती स्वीकार करो। भूल दिखा कर उसे मिटा कर, भूल दिखा कर उसे मिटा कर अपना प्रेम प्रदान करो। प्रेम प्रदान करो। पीर हरो हरि पीर हरो, पीर हरो हरि पीर हरो, पीर हरो हरि पीर हरो, पीर हरो हरि पीर हरो। हे हृदयेश्वर, हे सर्वेश्वर, हे प्राणेश्वर, हे परमेश्वर, हे प्राणेश्वर, हे परमेश्वर, हे प्राणेश्वर, हे परमेश्वर। ॐ श्री गुरुभ्यो नमः।